नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News चैनल। इसी के साथ अब वक्त हो गया haryana की बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, करनाल रेलवे स्टेशन पर दोपहर डेढ़ बजे रेलवे ट्रैक पार करते समय सुपरफास्ट वंदे भारत ट्रेन की चपेट में आने से अड़तीस वर्षीय हेड कांस्टेबल नीलम की मौत हो गई। जीआरपी ने शव का पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया है। बता दें, मिली जानकारी के अनुसार ड्यूटी के समय नीलम को बुखार आ गया था। वह लाइन पार कर रामनगर से दवा लेने जा रही थी। जिस समय वह लाइन पार कर रही थी तो उसका फोन अचानक बजने लग गया, जिसके बाद जब वह फोन उठाने लगी तो उसका ध्यान दूसरी तरफ से आ रही ट्रेन पर नहीं गया, जिससे वह उसकी चपेट में आ गई। मृतक की साथी महिला पुलिसकर्मी ने बताया कि वह उनके साथ ही करीब चौदह साल पहले जीआरपी में भर्ती हुई थी। कई वर्षों से जीआरपी करनाल में ही तैनात थी। वह इस दौरान नेवल में बच्चों को पढ़ाने के लिए भी जाया करती थी। दूसरी खबर की ओर चलते बता दें, कुरुक्षेत्र के शाहबाद में रावा चौक के पास ट्रक की टक्कर लगने से बाइक सवार की मौत हो गई। मृतक की शिनाख्त जसबीर सिंह, जिसकी उम्र अड़तीस, निवासी डाडलू के रूप में हुई है। जसबीर अपने पीछे पत्नी और दो बच्चों को छोड़ गया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। हादसे के बाद आरोपी ट्रक चालक मौके से फरार हो गया है। तीसरी खबर की ओर चलते बता दें, सोनीपत के नेशनल हाईवे चौवालीस पर बहालगढ़ के पास स्थित सिंह मोटर फिलिंग स्टेशन पर आधी रात को दो बदमाश पिस्तौल दिखाकर सेल्समैन से सत्ताईस हजार रुपए लूट कर भाग गए। बदमाश बाथरूम पूछने के बहाने कार्यालय में आए थे, उसके बाद पिस्तौल तानकर वारदात को अंजाम दिया। बहालगढ़ थाना पुलिस ने लूट का मुकदमा दर्ज कर लिया है। दिल्ली के पीतमपुरा स्थित केवी आठ निवासी राकेश जिंदल ने बहालगढ़ थाना पुलिस को बताया कि उन्होंने बहालगढ़ में दिल्ली पानीपत लेन पर फ्लाईओवर के निकट सिंह मोटर फिलिंग स्टेशन खोल रखा है। राकेश जिंदल ने बताया कि सोमवार रात फिलिंग स्टेशन पर सेल्समैन वीरेंद्र कुमार, वीरेंद्र राजकुमार वार सतपाल मौजूद थे। उन्होंने जानकारी दी है कि देर रात बारह बजकर बीस मिनट पर स्विफ्ट कार सवार दो युवक फिलिंग स्टेशन पर पहुंचे। दोनों युवक कार्यालय में चले गए। और चौथी खबर की ओर चलते बता दें, किसानों के दिल्ली कूच को लेकर सील किए गए नेशनल हाईवे चौवालीस पर सोमवार को राहगीरों को कुछ राहत मिल पाई है। प्रशासन ने अब यहां की बैरिकेडिंग हटानी शुरू कर दी है। सोमवार शाम को प्रशासन ने मारकंडा नदी के पास हाईवे लिंक रोड पर की गई कंक्रीट बैरिकेडिंग को जेसीबी के जरिए हटा दिया है, जहां से दिल्ली की ओर से अंबाला की ओर जाने वाले राहगीरों को राहत मिली है। उधर अंबाला से दिल्ली हाईवे पर लगाई गई किलो की चादर भी हटा दी गई है। इसके साथ ही संभावना जताई जा रही है कि किसान शांत रहें तो अगले एक दो दिन में बाकी रास्ते भी खोल दिए जाएंगे। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, nafe singh rathee हत्या के बाद शोक व्यक्त करने के लिए सुनैना चौटाला बहादुरगढ़ उनके निवास पर पहुंची। इस दौरान उन्होंने सरकार पर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि haryana बनने के बाद इससे बड़ा हत्याकांड नहीं हुआ है। कहा कि नफे सिंह ने सरकार से सुरक्षा मांगी थी, लेकिन सरकार ने इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया। इस कारण nafe singh rathee हमारे बीच नहीं है और हमने परिवार का सदस्य खोया है।
नफे सिंह हत्याकांड में दिल्ली से जांच के लिए दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल के टीम अधिकारी भी निवास स्थान पर पहुंचे हैं। इस दौरान उन्होंने nafe singh rathee के पुत्र जितेंद्र राठी और भतीजे कपूर राठी से बातचीत की। वहीं nafe singh rathee के निवास के बाहर जटवाड़ा मोहल्ला में पुलिस बल तैनात है। इंडियन नेशनल लोकदल के प्रधान महासचिव अभय चौटाला और nafe singh rathee के परिजनों ने पुलिस प्रशासन को सात दिन का समय आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए दिया है। अभय चौटाला ने सरकार को चेतावनी दी है कि यदि इस दौरान मामले में कोई ठोस कार्रवाई पुलिस ने नहीं की तो इनेलो पार्टी बड़ा फैसला लेगी। ऐसी haryana की तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल। नमस्कार।